आइएए पिए टेंशन टूपाट आइए टीच तुडएए अब आई विल्ल टीच तुडएए ट्लास 11 थुमिस्टी टॉपिक है मोल कंसेट्ट अब लोग बताए जाना है उसी में मोल चंसेट्ट में काल्कुलेसान आफ मास आफ इंटम और मालबस कि अब लोग हम बता चुके हैं कि वान मोल के बारे बताए गया है क्या है तो किसी भी सवस्थान्स का उतना इमोंट लिए जिसमें की सवस्थान्स के इतने 6.022 इंटू 10 पावर 23 पार्टिकल हो कि अब पार्टिकल में बताया जा चुका है आपका एटम्स कि आयन्स कि एंड कि मालिकुल्स कि इतने रहेंगे जिस सब्स्थान्स के मांट तुछ क्या बोलेंगे वान मॉल का कि एस टीपी और एंटीपी पर बताया चुका है ट्वांटी टू पॉइंट पूर लीटर आप कि आप ट्वांटी तू थालेंड फोर हंड्रेंड एंड तो वान मॉल का पार्टिकल एटम्स वालूम और वान मॉल का मास नेरे बाउट मार्ट तो हमें अब इस सब जो है की जानते हैं कि वान मों कोई सबस्टांस होगा इतने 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 एटम का मास्स इतने इतने एटम के इतना होगा सब्सक्राइब करते हैं तो वान मोल स्टोडियम हड़क्साइड मींस कितने सोडियम हड़क्साइड के मालकुल्स इतने मालकुल्स इतने मालकुल्स इतने मालकुल्स का वेट कितना हो जाएगा तो वान मालकुल्स का पाइन करना हो तो हम ऐसे करेंगे तो वही कल्कुलेशन है ठीक ना हम देखते हैं कैसे होता है तो पाहला क्वेश्चन का रहा है आपका की कल्कुलेट दो मास आफ एन इतम आफ शीलवर क्या करना है कैल कुलेट दो कल्कुलेट दो मास मास आफ वन मास आफ आइन इन इसका एक अटामिक मास दिया हुआ है है एक टामिक मास कितना दिया हुआ है वान हंडेल एट है ठीक ना आपके क्वेश्चन में दिया हुआ कर रहा है कि कल्कुलेट करना है हमें क्या चीज़ आइन वन एटम आफ शीलवर की वन एटम का मास प्राइंड करना है ठीक है ना तो हम जानते हैं कि यह इतना अटमिक मास दिया है न कितना का है अब वान मोल वान मोल कमा सिकते हैं कितने हैं कि सुलूसन भाइंगे तो सुलूसन कैसे करेंगे हम जानते हैं यह जो मास दिया हुआ है वान मोल सिल्वर का मास कितना है 108 तो हम लिख देंगे कि सिंस 6.022 इंटो 10 पावर 23 एटम्स आफ एजी तो कितना वान मोल कितना वेट है वान हंड्रेड एट तो कितने का फाइंड करें वाई एन वान एटम करें तो देर फार वान तो क्यों यह गांड्रेड एट अब आई कि 6.022 इंटो 10 पावर 23 एटम्स आफ करतेंगे तो साल करेंगे तो आपका अंसुर आजाएगा वान पॉइंट से नाइन त्री इंटो 10 पावर कि यह हो जाएगा आपका वान एटम कर रहा है दिया हुए अटामिक मस्टी एटामिक पसंति क्या दिया है वान मूल सिल्वर का इतने वान मूल मतलब की इतने वान मूल मतलब की इतने एटम आयन मालकूल तो वान मूल मतलब इतनी एटम का वेट दिया है तो अगर आड़की वान एटम तो जो इतने एटम का वेट है उसको जो हए कि इतने एक तो उसके करें तैंक रहे सब्सक्राइब डिजाएगा एतने नेक्स प्युंस के डिदेटे जायेगा इसी तारह से यवस्टेशन है आज कर रहा है कि कैल्कुलेट दो मास क्या करना है कैल कुलेट लेट किसका किसका बही तो आटम आफ कर वन एकता माफ कर वन एकता है कि अखिए कि शेकंड रहा है वान मालकुष आफ एंटू फॉन माली इस वान मालकूल साथ इंट्राइड करना है इसके बाद वान मालकूल आप वाटर करना है यह फर्स्ट प्रस्ट प्रवान वान मालकूल साथ एंट्रू और वन माली विल्स आप वान मालकूल साथ वाटर कर लिए ठीक है अब यह कहला है कि कारवन फूर्टीन कारवन ट्वेल्ट नहीं कारवन फूर्टीन कारवन फूर्टीन में तो क्या स्कुने रहे हैं यह कारवन का इसो टूप से फूर्टीन ठीक है ना तो हमें वान का फाइन करना है ठीक है ना ओन लोग आल्ड़ी यान वान मूल कारवन वान मूल कारवन मतलब कीतना कारवन कितने एटम्स वान मूल कारवन मतलब की 6.022 इंटू 10 पर पावर 23 इटम्स आप कारवन उतने एटम्स आप कारवन मूल मूल मिन्स कितना तो हम लोग फर्स्ट करेंगे 6.022 इंटू 10 पर पावर 3 इटम्स आप कारवन मिन्स कितना वान मूल कारवन का वेट इतना होता है चुकि यह आपका आइसो टूप है तो आइसो टूप में क्या होता है एटामिक नंबर से होते हैं वेट अलगल होता है तो फोर्टी लिए मतलब की वान मूल कारवन कारवन का वोट इतने एटम सुझाएंगे इसका वेट कितना है 14 इतने कारवन के एटम का वेट कितना है 14 तो हमें करना है वान एटम का क्रस्ट में के सनु होता है मींस 14 इंटू वान बाई कि 6.022 इंटू 10 पावर 23 अब डिवाइट कर देंगे तो हमारा जाएगा 2.32 इंटू 10 पावर माइनस यह पावर पहले तूपर चला जाएगा और फोर्टीन को इतनी डिवाइट कर देंगे तो यह अंसर आ जाएगा कि लिए है तो यह वान एटम कारवन का वेट अब देखते हैं दूसरा का रहा है वान मालकों सफ एंड कू आएए देखते हैं वान मालकों सफ पर रहा है मतलब की हम जानते हैं सेंस इतना इसक्स पाइंट के दूसरा को केस्टन है जीरो तू टू इन्टू इन्टू तेन पर कावर ट्वावर्टी थी माली होल्स आफ एंटू मेंस कितना वान मोल एंटू अब इसका वेट कितना जाएंटू का वन नाइट होजें के पेट होता है फोर्टीन तो वन मालकूल से इसका वेट कितना जाएंगा यह आपा 28 ग्राम मैं इतने मालकूल से निट्रोजन के कितना है इतने मालकूल से कितना होता है इतने मालकूल मुल्स है मिन्स इतने माल कुल्स कितना है 28 तो इतने का पुछ रहा है वान का वान का कर लिए 428 आइंटु 1 अब आई 6.022 इंटु 10 पर बावर 20 अब स्वाल कर देंगे हम ठीक है तुम मिल जाएगा आपका 4.65 इंटु 10 पर पावर माइनस 23 है यह हो जाएगा आपका सेकेंड नामर किस्टन हो गया फर्स्ट कार्बन का सेकेंड मालकुल्स ने जोजन का अब कहारा है कि वन मालकुल्स आप वाटर देखते हैं वान मालकुल्स आप वाटर के लिए उसी तरह से निकालें हम जानते हैं और लेड़ी यह हमारा थर्ड नुमर क्वेश्टन है हम जानते हैं हिट्ला जानते हैं वेई कि सेंस शीक्स पॉइंट जीरो तुटू इंटू टेन्फ पावर ट्वंटी थ्री मालकुल्स आफ एच्टू इतने मालकुल्स एच्टू इस कितना वन मॉल है यह वन मॉल है इतने मालकुल्स मतुता मुल वन होगा वन मॉल होगा तो एटीन ग्राम पैसे तो एच्टू है ना हीड्रोजन का टू और अक्सीजन का सिस्टिंग तो एटीन नहीं हो गया तो एटीन ग्राम एतने मालकुल्स का वेट एटीन ग्राम इसलिए इतने मालकुल्स का वेट एटीन ग्राम का टू आपका आज जाएगा 18 इंटू 1 बाई जोएट कर दीजिए तो आपका आज जाएगा 2.99 नाइंटू 10 पावर माइनस 23 ठीक है तो यह आपके हो गए कल्कुलेशन मोल कंसेप्ट का बेस्ट आंकिस पर अब दूसरा हमारा इस पर पढ़ेंगे कर तो कल्कुलेशन आप नंबर आफ माइन प्रिजेंट इन गीवेन वालूम आप वालूम दिया रहेगा तो उसमें नंबर आफ मालूम इसे बताया है कि मोल्स का डिलेटर किलेशन नंबर से मास्ट और वालूम से हैं अब वालूम दिया रहेगा उसमें नंबर करना है कि करना है तो कल्कुलेशन आप नंबर आफ मालूम प्रिजेंट इन गीवेन वालूम से नंबर करेंगे आज के लिए इतना ही इतने हैं अबूच्वण